हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? मैं नवीन मुंजाल भाई, बड़े दिनों बाद आज मुलाकात हुई है। मुलाकात होना जरूरी है भाई साहब। आज एक्चुअली क्या है कि हमें पता ही है यार, वर्ल्ड वार जो चल रहा है, है ना, हमें पता ही है रशिया किस तरह से यूक्रेन पे हमले पे हमला हो रहा है भाई साहब। ऐसे ही दिल्ली के डिप्लोमा के बालकों पे भी आज हमला हो गया भाई। कल एक नोटिस आया है, कल एक ब्राउशर आया है, उसकी पूरी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। तो ये वीडियो आज का दिल्ली के डिप्लोमा के बच्चे जो दिल्ली के कॉलेज से बीटेक आगे परस्यू करना चाहते हैं तो उनके लिए है, और जो दिल्ली के बाहर के स्टूडेंट भी हैं तो ये वीडियो उनके लिए भी है। क्योंकि अब एक जो नो, मैं नोटिस आपको इस वीडियो में आगे जो बताने वाली बात है वो मैं लेके चल रहा हूं। बच्चों को बहुत टेंशन हो रही होगी, चाहे वो जीसीसी के बालक हैं, चाहे वो किसी भी मोड में थे, पढ़ रहे थे, चाहे online, offline, recorded, postal course, study material, test series, तो उनको सबको टेंशन है, टेंशन हो गई है कि यार ये तो फॉर्म निकल गए हैं तो पेपर भी होगा। बिल्कुल भाई ठीक, आपकी जायज है, ठीक है। आपको टेंटेटिवली लग रहा है कि 15 मई या मे बी मई या जून के मिड में ही पेपर हो सकता है। बिल्कुल भाई, जिस तरह से अभी मैं आपको पूरी ये मैं आईपी की वेबसाइट पे लेके आया हूं, मैं पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना, इसमें मैं आपको सिलेबस क्या रहने वाला है, अगर ऊपर नीचे है तो वो क्या हो सकता है, आपको इसके पुराने पेपर के बारे में डिस्कशन, आपको इसमें कोई सरकारी कॉलेज ऐड हुआ है या नहीं हुआ, सारे कॉलेज प्राइवेट हैं क्या, वो टोटल नंबर ऑफ सीट कितनी बड़ी है, वो सारा डिस्कशन इस वीडियो में मैं पूरा कंक्लूड कर दूंगा। तो मैं इवन अगर आपको लगे कि मैंने कोई सेक्शन छोड़ दिया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बोलना, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको लगेगा कि नहीं मैं एक फॉर्म फिल करके दिखाऊं तो वो अभी लिंक ऑन नहीं हुआ है, मतलब ओपन नहीं हुआ है लिंक का कि अप्लाई कर, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक अभी ओपन नहीं हुआ है, तो वो हो जाएगा तो वो भी कर लेंगे, ठीक है। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो मेरे पास सिर्फ ब्राउशर है 2022-23 का, और उस ब्राउशर के अंदर भी बस ऊपर और मतलब टॉप और नीचे ही मेरे हिसाब से चेंज किया गया है 22 और 23, अदरवाइज सारी चीजें वहां पे 21-22 की हैं। इवन जब अगर ब्राउशर को आप बिल्कुल सिंसियरिटी से पढ़ रहे हैं तो आपको कहीं जगह 21-22 भी दिखेगा। अगर आईपी यूनिवर्सिटी के जो कार्यकर्ता हैं या जो उनकी टीम है एडमिन की, तो मैं उनको कहना चाहता हूं कि इसमें बहुत सारी जगह गलती से बाय मिस्टेक 21-22 लिखा हुआ है, है ना, वो आप भी देख सकते हैं। चलो अब मैं वापस आपको ले चलता हूं, ये उनकी वेबसाइट है जी। यहाँ एडमिशन में जाते हैं, एडमिशन में गए, एडमिशन में जाने के बाद हमारे पास उनका ये, ये ओपन होके आता है। मैंने सीईटी नोटिस को जब ओपन करा तो मेरे पास ये ओपन होके आता है। इसमें अगर मैं अपलोडिंग दिखाऊं आपको तो ये, ये 3 मार्च को अपलोड हुआ, यानी 3 मार्च कल थी, और ये एडमिशन ब्राउशर जनरल प्रोग्राम का ये भी 3 मार्च को अपलोड हुआ, ठीक है। इससे पहले एक नोटिस इन्होंने 2/12 को अपलोड किया था, वो नोटिस मैंने अभी थोड़ी देर पहले खोला भी था। उस नोटिस में उन्होंने बोला था कि हमारे जितने भी सीईटी, अगर देखो उन आईपी में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, बीटेक एक है, इंजीनियरिंग वाले कोर्सेज हैं और नॉन इंजीनियरिंग वाले कोर्सेज हैं। लाइक वहां पे बीए, बीएचएम।
S, B B A, B C A, बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, है ना। तो उनमें कहीं किसी एग्जाम, मतलब किसी में एडमिशन लेने के लिए तो वो सेंट्रलाइज एग्जाम को ही अपना फाइनल एग्जाम मानते हैं। जैसे, अ, अगर बीटेक फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना है, अ, किसी को, या डॉक्टरी में एडमिशन लेना है, तो नीट को या जेई को वो फाइनल एग्जाम मानते हैं उसी को। लेकिन उसके लिए उन्होंने कहा है कि बच्चों को ये फॉर्म भरना पड़ेगा, क्योंकि, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले, दो चार दिन पहले, आ, जेई मेंस के और नीट के वो नोटिफिकेशन निकले थे, तो इनका निकालना बहुत जरूरी था। तो बच्चों को टेंशन ना लो, पहले तो लेटरल एंट्री वाले बच्चों को कह रहा हूं मैं, इस वीडियो के माध्यम से आपको ब-, बोल रहा हूं कि आपका एग्जाम अभी भी मैं बोल रहा हूं कि जून जुलाई और हो सकता है अगस्त तक खिंच जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब मैं ये ऐसा क्यों बोल रहा हूं, लेकिन देखो यार, अगर इन्होंने मई 15 तक बोला हुआ है तो आप मेंटली प्रिपेयर हो जाओ। आपको 15 मई के बाद एक महीना मिल जाता है तो वो बढ़िया बात है। बीइंग हमारे, हमारा एक छोटा सा इंस्टीट्यूट है, तो उस इंस्टीट्यूट के माध्यम से हम तो भाई मई के लिए अपने आप को माइंड मेकअप करेंगे। हम अपने बच्चों को चाहे अब हमें दिन में पढ़ाना हो या रात में पढ़ाना हो, हम अपना ये लेके चलेंगे कि मई तक हमें सिलेबस कराना है, ठीक है। तो मैं ऐसा कह रहा हूं, लेकिन मैं ये भी कह रहा हूं कि आपका जो पेपर की डेट है ना, वो जून में या जुलाई में आएगी। सीईटी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे 128 की, हम बात कर रहे हैं सीटी कोड 128, 128 कोड बोले तो डिप्लोमा के बाद जिन बच्चों ने बीटेक करनी है उनके लिए कोड है, उसका मैं वो बोल रहा हूं सीटी 128। तो अपना ये पूरा वीडियो आईपी के, अगर आप कोई दूसरे कोर्सेज से बिलोंग करते हो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, ये वीडियो सिर्फ डिप्लोमा के स्टूडेंट के लिए है जो बीटेक करना चाह रहे हैं। अब बात ऐसी है कि आईपी में कितने कॉलेज हैं टोटल, उसमें no, total number of seat कितनी है, बहुत सारी क्यूरियोसिटी होंगी आपके माइंड में। तो आपको बस कुछ नहीं करना, एक कॉपी पेन लेना है, लेना है तो, और साथ में इस वीडियो को देखना। मैं सारी चीज कोशिश करूंगा आपकी क्लियर करूं। तो आईपी ने सबसे पहले 2 दिसंबर 2021 को एक नोटिस निकाला था, जिसमें उसने बोला कि हम ऑनलाइन फॉर्म जो ओपन करेंगे, जिसमें बच्चों को फॉर्म, फॉर्म फिल करने, आपको फॉर्म फिल करना है, अभी पेपर बाद में होगा, पेपर होने के बाद फिर आपको काउंसलिंग का फॉर्म फिल करना है, लेकिन अभी आपको क्या है, एक बेसिक फॉर्म फिल करना है कि आपको एंट्रेंस देने के लिए फॉर्म फिल करना है। एंट्रेंस देने के लिए जिनका एंट्रेंस नहीं भी हो रहा, जिनको सेंट्रलाइज बॉडी एंट्रेंस लेंगी, उनको भी फॉर्म फिल करना है। वो आईपी का बारह सौ रुपए उसकी फीस है। और ये मैं जनरल कैंडिडेट के लिए कह रहा हूं, ओबीसी एससी एसटी के लिए कितनी है वो अपन अभी अभी गो थ्रू करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो इन्होंने बोला था फरवरी में हम अपना शुरू कर देंगे, लेकिन वो फरवरी में नहीं कर पाए, तो ये शुरू हुआ हमारा मार्च में। 3 मार्च को इन्होंने अपडेट किया ब्राउज़र। अभी मैंने कहा लिंक नहीं आया, हालांकि ब्राउज़र में लिखा है 4 तारीख से लेके 30 अप्रैल तक आप ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर जितना मैं आईपी को जानता हूं, ये 30 अप्रैल वाली डेट जो है वो बढ़ जाती है। अब मैं बच्चों के सामने ये बोल रहा हूं तो बच्चों को लगेगा अरे आराम से भर लेंगे। नहीं यार, अगर तुम्हारा निकल गया है तो तुम फॉर्म फिल कर दो, लेकिन मैं आपको ये बोल रहा हूं कि ये डेट जो है आगे बढ़ जाती है।
ठीक है, यानी अप्रैल के बाद मई तक आपकी डेट फॉर्म फिल करने की डेट बढ़ती रहेगी, फिर मई के एक डेढ़ महीने बाद आपका एग्जाम होगा। ठीक है, पहले तो अभी ये फॉर्म फिल करने की डेट आ गई, तो यहाँ से डेट हमें नजर आ रहा है कि अप्रैल में तो है, वो इसका मतलब मई में पेपर कर देंगे, ऐसा होगा नहीं। लेकिन अगर तुम कह रहे हो, मान रहे हैं, तो अपन मान जाते हैं आईपी को यार, ठीक है। बाकी बाल जो है व्हाइट हो गए हैं इसी यही काम करते करते, ठीक है, यही काम करते करते बाल हो गए हैं व्हाइट भाई के, आपके बड़े भाई के, ठीक है। तो ये हमारा ब्राउजर खुल गया, पहला फ्रंट पेज चेंज करा भाइयों ने, पक्की बात है, ठीक है। इसके बाद नहीं चेंज करा। इसके बाद हमें सबको पता है कि आईपी का जो ब्राउजर है वो पाँच पार्ट में बनाया जाता है, part A, part B, part C, part D और शायद पार्ट ई, पाँच पार्ट में बनता है। पार्ट ए, ये मेरे को पहले का याद है, मतलब मैंने सही में अभी स्क्रीन तुम्हारे सामने नीचे करके देखा कि पाँच है ना, तो पाँच है, पाँच पार्ट में बनता है। पाँच पार्ट के अंदर जो हमारा पार्ट ए है ना, अभी ये वीडियो में हमें पार्ट ए का पढ़ना जरूरी है। जो पार्ट ए होता है ना बेटे, उसके अंदर कि जी मतलब आईपी के कितने नंबर ऑफ प्रोग्राम है, उन प्रोग्राम में उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, उसमें एडमिशन क्राइटेरिया क्या है, उसमें, उसमें क्या वो सेंट्रलाइज बॉडी से एडमिशन होगा या खुद का वो अपना एग्जाम कंडक्ट कराएँगे। अगर वो खुद का एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं तो उसका फॉर्म फिल करने की, मतलब एग्जाम कंडक्ट करा, फॉर्म तो सबको फिल करना है, है ना, इसमें कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए, फॉर्म सबने फिल करना है। तो अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे सीईटी 128 हमारा एग्जाम होगा, और हमारा एग्जाम जो है उसमें क्या-क्या आएगा वो वही सारा पैटर्न है जो इन्होंने दे रखा था, पहले भी दे रखा है, और आप, आप वही तैयारी कर रहे हो। अब बात यह है कि जीसीसी में बच्चे जो तैयारी कर रहे थे उनको लग रहा है जो अभी कुछ हाल फिलहाल में जुड़े हैं, जो बैच अभी बना है, तो उनको लग रहा होगा यार हमारा कैसे होगा, है ना। तुम्हारा भी होगा, तुम्हारा भी सिलेबस होगा, क्योंकि आपका पेपर जून में या हो सकता है जुलाई के बाद हो, अभी मुझे नहीं पता, इन्होंने डेट नहीं बताई, एग्जाम की डेट नहीं बताई, इनके पूरा ब्राउजर मैंने पढ़ लिया, एग्जाम की डेट नहीं है। इन्होंने बस फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट दी है जो कि 30 अप्रैल है, और 30 अप्रैल बढ़ सकती है आगे आने वाले समय में, और हमेशा बढ़ी है, मैं ये बोल रहा हूं, ठीक है, एक्सपीरियंस के बेसिस पे बोल रहा हूं, अगर नहीं बढ़ती है तो मुझे पकड़ना नहीं है आके, ठीक है, ठीक है। उसके बाद पार्ट बी में काउंसलिंग से रिलेटेड काउंसलिंग शेड्यूल समरीज आती हैं। जब आपका पेपर हो जाता है, आपकी रैंक आ जाती है, तो उसके बाद काउंसलिंग की समरी की ये पहली काउंसलिंग है, उसका पूरा प्रोसेस आता है, 2-3 पेज का पीडीएफ आता है। ये काउंसलिंग करने के लिए दोबारा से आपको एक फीस पे करनी पड़ती है, काउंसलिंग फीस बोलते हैं उसको। दोबारा से आपको मतलब, अ, अ, रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है काउंसलिंग के लिए। अभी आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए कि आप एडमिशन के लिए जाना चाहते हैं, आप एडमिशन फॉर्म फिल कर रहे हैं अभी, उसके बाद आप काउंसलिंग फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है, वो है पार्ट बी में। पार्ट सी में अगर आपने फीस पे कर दी लेकिन आपको उधर नहीं जाना है तो फी रिफंड पॉलिसी वगैरह पार्ट सी में है। पार्ट डी में जितने भी सीट इनटेक हैं लेटरल एंट्री वाले कितने को, वो मैं पार्ट डी को भी आज थोड़ा थोड़ी बातें जो इसकी बताऊंगा। और पार्ट ई के अंदर हमारा स्पेसिमेन फॉर्म्स जो कैटेगरी की है, डिफेंस कैटेगरी से, फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी से, S C S T O B C category से, उस, उसके फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट वहां से जाके डायरेक्टली ले सकता है। कोई सिख मिनोरिटी से मेडिकल सर्टिफिकेट है, जो भी है, बहुत सारे सर्टिफिकेट दे रखे हैं यहाँ पे, अ, अ, इसमें बने हुए वन से लेके ग्यारह तक हैं, ठीक है। फॉर्म विड्रोल के लिए ये सारे दे रखे हैं, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट नोट और डिस्क्लेमर दे रखा है, तो इसको अपने को, मेरे को लग नहीं रहा कि हमें अपने को पढ़ना है। ये हमारे वीसी साहब हैं, ठीक है, इनको आप सब जो सब लोग जानते हैं, बहुत ही स्वीट पर्सनैलिटी और बहुत ही अच्छे और हमेशा स्टूडेंट का सपोर्ट करने वाले इंसान हैं। चाहे आपको सरकारी कॉलेज मिल, ना मिले, लेकिन इनका जो आ, आप, आपको ले, आपको लेके वो है, आ, क्या कहते हैं, क्राइटेरिया, तो वो बहुत ही मे-, मेरे हिसाब से मेरे को बहुत आ, पसंद है वो, ठीक है। तो अच्छा, अब बात आती है ये, आ, इसमें सेक्शन की, ठीक है, इसमें सेक्शन की बात आती है। अभी मैंने अगर पीछे करके आपको जब दिखाया था, एक सेकेंड, तो दोस्तों मैं यहां था, मैं आपको बोल रहा था कि जो हमारा पार्ट ए है, पार्ट ए के अंदर हमारे मेनली चार पांच चैप्टर हैं। चैप्टर वन, चैप्टर वन में आ, कौन कौन से आ, किस किस का admission national level based test के बेसिस पे होगा, किस किस का एडमिशन सीईटी के बेसिस पे होगा। तो जो हमारे वाला एग्जाम है उसका जो एडमिशन है वो सीईटी एग्जाम के बेसिस पे होगा और उसका सीईटी नंबर है वन ट्वेंटी एट। तो उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपका diploma होना चाहिए कंप्लीट। तो सर क्या अपीयरिंग वाले पास, अपीयरिंग वाले पेपर दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं सर। आ, आ, आप, आपका क्या आउटसाइडर जो हैं, जिन्होंने दिल्ली से diploma नहीं करा, किसी ने यूपी से करा, किसी ने बिहार से करा, किसी ने पंजाब से करा, किसी ने अदर स्टेट से करा है, तो वो भी एलिजिबल है। दिल्ली वालों के लिए पचासी परसेंट सीटें रिजर्व्ड हैं, क्यों वो दिल्ली टोटल सीटों का पचासी लेंगे। तो टोटल सीटें इस बार मैंने अभी काउंट करी थी आपके इसके अंदर, तो छह सौ छियासठ अप्रोक्सीमेटली, नंबर बड़ा स्वीट आया यार, ट्रिपल सिक्स। तो इस बार सीटें जो हैं, पहले सीटें हुआ करती थी तीन सौ, साढ़े तीन सौ, इस बार सीटें हैं छह सौ। हालांकि सारी प्राइवेट हैं पर सीटें बढ़ गई हैं, क्योंकि आपके कॉलेज इधर उधर जाने से आईपी में लेटरल एंट्री वाली जो सीटें हैं वो बढ़ा दी गई हैं। तो ये बात ध्यान में रखनी है, छह सौ प्लस सीटें हैं। तो अगर आपकी रैंक जो है पाँच सौ, चार सौ, और अगर आपको बढ़िया टॉप के कॉलेज तीन ही हैं आईपी में, पहले नंबर पे महाराजा अग्रसेन, दूसरे नंबर पे महाराजा सूरजमल, तीसरे नंबर पे भारतीय विद्यापीठ। तो इसके अंदर अगर मैं टोटल सीटें मिलाऊं तो सौ से डेढ़ सौ से डेढ़ सौ के बीच में आज की डेट में, अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी, ठीक है। तो ये तीन कॉलेज तो बहुत बढ़िया हैं, तो इन तीन कॉलेज की लड़ाई है, अदरवाइज सारे कॉलेज ठीक ठाक हैं, कहीं से भी कर लो, कोई ऐसी बहुत ऐसा भी नहीं है कि यार ये तीन कॉलेज भाई साहब आपके पता नहीं सौ कंपनी विजिट करती हैं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है, लेकिन बीस तीस चालीस पचास कंपनी आती हैं इन कॉलेजेस में, भारतीय विद्यापीठ में, महाराजा सूरजमल में और महाराजा अग्रसेन में, ठीक है। और ये सारे प्राइवेट हैं, ये सारे प्राइवेट हैं। इनकी टेंटेटिव फीस अगर मैं आपको बताना चाहूं तो एक लाख पंद्रह हजार से लेके एक लाख पैंतीस तीस हजार तक इनकी वेरिएबल, मैं, मैं फिक्स नहीं बता रहा हूं, इतनी फीस इनकी है, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं तो diploma में आपके 60% होने चाहिए। अगर आप अभी छठे सेमेस्टर का पेपर दे रहे हैं तो, तो भी आप एलिजिबल हैं। दिल्ली के सारे बालक कह रहा हूं मैं एलिजिबल हैं, जो अभी diploma कर रहे हैं वो भी, जो पास आउट हो गए हैं वो तो ही है। बस आपकी diploma जो है वो 60% का होना चाहिए, वो एग्रीगेटेड। किसी के एक सेमेस्टर में अगर 55 है लेकिन बाद में 80-90 है और ओवरऑल उसका 60 से ऊपर है, तो वो मैं कह रहा हूं एक आधे सेमेस्टर से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसके अंदर जो चैप्टर नंबर 3 में ये दे रखा है, सीईटी की डेट नहीं दे रखी। उसके बाद चैप्टर नंबर 4 पे कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फीस पे करनी पड़ेगी, ये आपको चैप्टर 4 पढ़ना पड़ेगा। 71 पेज से शुरू होता है। इसमें इंपॉर्टेंट डेट अभी मैंने खोल रखा था आपके लिए, उसमें जनरल गाइडलाइन क्या है वो वही सेम पिछले वाली है, सेम वही 100 क्वेश्चन आएंगे, 25 क्वेश्चन मैथ के, 25 क्वेश्चन मैकेनिक्स के, 25 क्वेश्चन आपके reasoning and analytical logical reasoning के, और 25 क्वेश्चन में लिख रखा है फिजिक्स, केमिस्ट्री और कंप्यूटर। तो लास्ट टाइम कंप्यूटर दे दिया था, इस साल भी ऐसा हो सकता है कि सिर्फ कंप्यूटर दे दे, ले, लेकिन जरूरी नहीं है बार बार गलती होती रहेगी। तो इसमें फिजिक्स भी डाल सकता है कुछ 5-7 क्वेश्चंस के, और 5-7 क्वेश्चन की केमिस्ट्री भी डाल सकता है। तो मैं कहूंगा कि आप केमिस्ट्री फिजिक्स पे इतना ज्यादा ध्यान देने की बजाय कंप्यूटर पे ज्यादा ध्यान देना, ऐसा मेरा मानना है। मैं यहां पे बालकों को भी यही कह रहा हूं कि वो ऐसा करें, ठीक है। अच्छा, अब मैं, अब मैं यहां पर उसके बाद सीट एलोकेशंस हैं, टोटल नंबर ऑफ सीट, ये रिजर्वेशन पॉलिसी, ये मेरे को लग रहा है इसको कुछ आपको अभी देखने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मेनली आपको कहाँ जाना है, मेनली मैं यहाँ पे अगर आपको खोलता हूं तो मैं यहाँ पे क्या करता हूं, 128 नंबर लिख देता हूं, मैंने लिख दिया। उसके बाद मैं एंटर दबाता हूं। ये पहला 128 देखते हैं, ये पहला, पहला 128 क्या है, पहले 128 पे लिख रखा है lateral entry to BTech programme, ठीक है। सेकंड ईयर, मतलब ऑब्वियसली आप डायरेक्ट बीटेक सेकंड ईयर में जाओगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो इन्होंने गलती कर दी, एकेडमिक सेक्शन 21-22 लिख दिया, यहाँ पे लिखना क्या था 22-23, तो ये पुराने वाला है, ठीक है। अच्छा आगे भी बताता हूँ। उसके बाद आ गया यहाँ पे आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। Lateral entry BTech programme for diploma holder के लिए 3 साल diploma कंप्लीट होने चाहिए, 60% होने चाहिए, मैंने ऑलरेडी बोल दिया। और आपका जो diploma है वो AICTE अप्रूव्ड होना चाहिए। अगर आप किसी सरकारी कॉलेज में हो तो, तो वो तो अप्रूव्ड ही होते हैं, लेकिन अगर कोई आप प्राइवेट कॉलेज में हो तो आपको ये जरूर चेक कर लो कि वो आपका कॉलेज AICTE अप्रूव्ड है या नहीं है। तो उसकी, उसके अंदर जो ब्रांचेस दे रखी हैं, ये, ये ब्रांचेस 90% सारी ब्रांचेस दे रखी हैं, बस एक ब्रांच नहीं दे रखी जिस जो जो एलिजिबल नहीं है तो उन्होंने नीचे डार्क करके कर दिए। तो डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर वाले बच्चे are not eligible for the lateral entry. तो जिन्होंने डिप्लोमा आर्किटेक्ट में किया है, डिप्लोमा इन आर्किटेक्ट होता है शायद दिल्ली में तो मीराबाई में हुआ करता था, बाकी मेरे को पता नहीं और दिल्ली के प्राइवेट कॉलेज में कहाँ होता है, ठीक है, तो वो एलिजिबल नहीं है भाई लेटरल एंट्री के लिए। तो मैं क्लियर शब्दों में कह रहा हूं कि जो डिप्लोमा इन आर्किटेक्ट वाले बंदे हैं वो एलिजिबल नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद ये होगी हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एडमिशन क्राइटेरिया, और अब अगला आ जाता है हमारे पेपर का सिलेबस। हमारे पेपर के सिलेबस में मैंने बोला मैकेनिक्स के 25 क्वेश्चन जो श्रेयस सर आपको करा रहे हैं, श्रेयस सर मैथ में जो आपको आकाश पंडित सर पढ़ा रहे हैं, आकाश पंडित सर जो मैथ में पढ़ा रहा है, मैकेनिक्स में या दक्ष पढ़ा रहा है, या किसी को किसी दूसरे दो, दो तीन चार बैच पांच बैच हैं तो किसी अलग अलग बैच के अलग अलग टीचर पढ़ा रहे होंगे। तो मैकेनिक्स जो सर ने पढ़ाया, जितने हमने टेस्ट लिए हैं मोर देन सफिशिएंट है। तो जो पहले बैच वाले बच्चे थे, बैच 1 या 2, उनका तो मैकेनिक्स ऑलमोस्ट फिनिश हो गया है। वो रिवीजन करो अपना, वो लास्ट ईयर के पेपर के मैकेनिक्स के क्वेश्चंस आपको टीचर ही करा देगा, टीचर ही बता देगा कि 2015 में मैकेनिक्स किस तरह से आता था, 16 में किस तरह से, 17 में, 18 में, 19 में, 20 में, 21 में मैकेनिक्स के क्वेश्चन और उनके लेवल की डेप्थ सब चीज आपको बता देंगे। अगर आप यहां पे पढ़ रहे हो, यकीन मानो आप टॉप 100 में आ रहे हो, अगर आप पूरी ईमानदारी से। ये 2 महीने अपने को, अगर मैं मान रहा हूं मई में पेपर हो रहा है, ऐसा है नहीं है, मैं मान रहा हूं मई में पेपर हो रहा है तो ठीक है, क्योंकि अप्रैल में लास्ट डेट दे दी तो ऐसा लग रहा होगा मई में हो रहा है, आपको लग रहा होगा, बीच में वैसे एक डेढ़ महीने का समय मिलेगा आपको, ठीक है। अच्छा, जो कंप्यूटर में अवेयरनेस का पार्ट पढ़ लिया है या जो अभी थोड़ा बहुत और पढ़ना है वो मोर देन सफिशिएंट है। मैथ में जितना डिटेल में आपको पढ़ाया गया है वो आईपी के लिए मोर देन सफिशिएंट है। फिजिक्स जितनी आपको पढ़ाई गई है वो सफिशिएंट है। सर केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का थोड़ा हमने ना रिड्यूस करा है और वो रिड्यूस वाला पार्ट मैं आपको इंस्टीट्यूट में ही डिस्कस करता हूं, ठीक है। तो ये है भाई साहब हमारा आ, किसका मतलब एडमिशन, ये 25 25 25 कैसे 100 क्वेश्चन हो गए, ठीक है, 400 नंबर का होगा। अगर आपके इसमें आप अगर इसमें आधे 50 60 70 क्वेश्चन ठीक करते हैं तो आप जो टॉप के 3 कॉलेज मैंने बताए आईपी के, उसमें आपका एडमिशन हो जाएगा। लिखवा लो, कच्चे पेन पे लिखवा लो, ठीक है, पक्की बात है। अब बात आती है, अब बात आती है भाई आ, अगली, सॉरी यार फोन आ गया तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, ठीक है। अब फिर 128 पे जाके देखा तो भैया ये बता रहा है ये कोड है लेटरल एंट्री बीटेक प्रोग्राम का, सीटी की भाई आ, मैंने देखा कि डेट दे रखी है, एग्जाम की डेट नहीं दे रखी। एग्जाम की डेट ये वेबसाइट पे ही आने वाले समय में अपडेट करेंगे। अभी तो मैं आपको कह रहा हूँ 30 अप्रैल डेट है, उसके बाद 15 दिन फिर इसको बढ़ा देंगे कि डेट किन बच्चों ने अगर अभी तक फॉर्म नहीं भरा तो भर लो भाई, अभी 10-15 दिन बढ़ा देंगे, फिर बढ़ा देंगे, फिर उसके बाद डेट आती है। डेट में कम से कम नहीं तो 20-25 दिन का टाइम होता है, ठीक है, 20 दिन का तो एटलीस्ट टाइम होता है कि आपको एग्जाम की जब डेट आएगी ना तो आपको 20 दिन का कम से कम कह रहा हूं, ज्यादा से ज्यादा एक महीने का समय भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको तब उसके बाद डेट आती है। डेट आने के बाद यार एक बार रोकना पड़ेगा भाई, तो सॉरी यार, सॉरी आपको जो इनकन्वीनियंस हुई। तो ये अपना मैं कह रहा था, ठीक है। उसके बाद अगर हम चलें यहाँ पर तो ये 128 पे यही है। उसके बाद अगर हम चलें तो 128 पे ये है। उसके बाद अगर हम चलें तो यहाँ पे आ जाता है हमारा 128 पेज नंबर, और उसके बाद लास्ट जो है वो आएगा कि टोटल कितने इंस्टीट्यूट हैं। सर क्या आईपी के अंडर इस बार गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट आया है? नहीं। तो टोटल कितने इंस्टीट्यूट हैं वो आ, मैं आपको टोटल कितने इसमें सीट्स हैं तो यहाँ पे मैं आपको लेटरल एंट्री diploma का बता रहा हूँ। लेटरल एंट्री diploma में जो सीटें बच जाती हैं वो बीएससी वालों को दे दी जाती हैं। सीटें मैंने आपको वैसे बता दिया था छह सौ छियासठ, ट्रिपल सिक्स नंबर, छह सौ छियासठ, छह सौ के आसपास, छह सौ से सात सौ के आसपास टोटल सीटें हैं। और इसके अंदर अगर हम देखें नंबर वन, नंबर टू, भगवान महावीर, भगवान परशुराम, भारती, भारत, भारती विद्यापीठ, फिर बीएम कॉलेज है, फिर उसके बाद हमारे आ, Delhi technical campus, doctor Akhilesh Das, greater Noida, Guru Tegh Bahadur, HMR, ये यार ज़्यादा बढ़िया कॉलेज नहीं है। जिम्स और महाराजा अग्रसेन बढ़िया है, महाराजा सूरजमल बढ़िया बढ़िया है, भारतीय विद्यापीठ ऊपर गया वो बढ़िया था। तो टोटल हमारे पास यहाँ पे इंस्टीट्यूट जो हैं लेटरल एंट्री वाले वो 16 हैं। टोटल सीटें जो हैं वो बढ़ के साढ़े तीन सौ से छह सौ पचास, छह सौ साठ, छह सौ सत्तर तक पहुंच गई हैं। मैंने वैसे करेक्ट जब इनको कैलकुलेट किया था तो ट्रिपल सिक्स आया था। मैं स्क्रीन को दोबारा एक बार रोटेट कर रहा हूं। ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं आपकी बेटे। अगर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, अगर आपने 20 मिनट इस वीडियो को देख लिया तो मैंने सारा जच्चा बच्चा इसका बताया। आप घबराओ मत, आपका पेपर मई में नहीं होता, वैसे मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रहा हूं, लेकिन हम मान के चल रहे हैं आपका पेपर मई में है, तो हम आपका मैथ्स, मैकेनिक्स, कंप्यूटर, रीजनिंग, ये तीनों, चाहे लेटेस्ट बैच भी है ना, जो नया बैच भी बना है, वो भी हम खत्म करा देंगे। तो भाई जो बच्चे अभी तक हमसे नहीं जुड़े, किसी भी वे में जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, अगर उनको कोई फाइनेंशियल दिक्कत है तो रिकॉर्डेड बैच ले सकते हैं, अगर उनको कोई दिक्कत है तो स्टडी मटेरियल ले सकते हैं, अगर उनको और भी कोई दिक्कत है प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। टेस्ट सीरीज का भी हमने जो वो है क्या बोलते हैं उसको, शेड्यूल, शेड्यूल जल्दी लॉन्च कर देंगे, आपको मिल जाएगा, ठीक है। बाकी जुड़ जाओ यार, ये अपना टेलीग्राम तो खुला ही नहीं अभी तक, ठीक है। टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ जाओ यार, सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम देते रहते हैं और देते रहेंगे। Thank you so much listening my voice, love you all, God bless you all, take care, Shaba खैर। और भाई साहब पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो और टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी, माता पिता का आशीर्वाद लेना है आपको बस।
ठीक है, अपने आप ही पॉजिटिव हो जाओगे बाकी। ओके भाई, नीचे डाउट में लिख देना भर के, और जय माता दी लिखना मत भूलना। Love you all.